Hi friends, मैं हूं क्लैडन स्टीन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल klad's tech. तो चलिए इस वीडियो में हम लोग बात करते हैं smartphone camera zoom के बारे में। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि आजकल smartphone ब्रांड्स हमें smartphone में काफ़ी बड़े बड़े नंबर के zoom ऑफ़र कर रही हैं, जैसे कि ten x zoom, fifty x zoom और किसी किसी फ़ोन में तो हमें हंड्रेड एक्स zoom तक का भी ऑप्शन मिल जाता है। तो असल में पता लगाते हैं कि कि एक smartphone इतना ज़्यादा zoom कैसे करता है और इनके पीछे की टेक्नोलॉजी क्या है। तो सबसे पहले तो हम लोग बात करते हैं optical zoom के बारे में, फिर hybrid zoom, फिर उसके बाद digital zoom. असल में ये जो zoom होते हैं थ्री टाइप्स के होते हैं, पहला ऑप्टिकल, दूसरा hybrid, तीसरा डिजिटल। जो सबसे अच्छा zoom जो होता है वो होता है optical zoom. तो optical zoom में कुछ ऐसा होता है कि जो smartphone का कैमरा है वो असल में zoom परफॉर्म कर रहा है और वो थोड़ा सा आगे आ रहा है और जो लेंसेज हैं वो फोकस कर रहे हैं zoom ऑब्जेक्ट पे कि ताकि हमें जो zoom दिया गया है टू एक्स या थ्री एक्स तो उस तक zoom कर सकें। फिर उसके बाद हम लोग बात करते हैं hybrid zoom की। तो hybrid zoom कुछ ऐसा होता है कि ऑप्टिकल प्लस digital zoom. अगर किसी फ़ोन्स में अगर आप वर्ड सुनते हैं hybrid zoom तो असल में वो phone digital plus optical zoom कर रहा है कि जैसे कि किसी फ़ोन्स में थ्री एक्स तक का optical zoom सपोर्टेड है तो वो थ्री एक्स का optical zoom करेगा। बाकी का अगर उसमें ten x hybrid zoom offer किया गया है तो थ्री एक्स ऑप्टिकल और बाकी का जितना जो सेवन एक्स है वो फ़ोन वो डिजिटली zoom करेगा। तो अब बात करते हैं digital zoom के बारे में। जो आप बड़े बड़े zoom के बारे में सुनते हैं जैसे कि फिफ्टी एक्स, हंड्रेड एक्स, तो उन सब फ़ोनों में digital zoom का ही सपोर्ट लिया जाता है। असल में उनमें होता यह है कि smartphone का कैमरा वहीं होता है, जो कैमरा सेंसर है वो वहीं प्लेस होता है, पर जो स्पेशल एआई है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, एल्गोरिथम है, वो डिजिटली उसे जो zoom होता है वो दिखा रहे होते हैं। पर इसमें जो इमेज क्वालिटी है वो काफ़ी, उसका काफ़ी लॉस हो जाता है और आपको इमेज क्वालिटी उतनी अच्छी देखने को नहीं मिलती है। अगर आप किसी zoom में काफ़ी अच्छी इमेज क्वालिटी एक्सपेक्ट कर रहे हैं तो वो आपको सिर्फ ऑप्टिकल में ही देखने को मिलेगी। अगर बात करें hybrid की तो उसमें क्वालिटी थोड़ी सी डिग्रेड हो जाती है। और और अगर बात करें digital zoom की तो उसमें अगर आप ज़्यादा zoom करेंगे तो आपको क्वालिटी इतनी अच्छी देखने को नहीं मिलेगी। तो ये है पूरी कहानी smartphone camera zoom के बारे में। और अब मैं आपको कुछ smartphone ब्रांड्स के बारे में कुछ ऐसे अमेजिंग फैक्ट्स बताऊंगा जो शायद ही आपको पता होंगे।
कि सबसे पहले तो बात करें सैमसंग गैलेक्सी एस ट्वेंटी अल्ट्रा के बारे में, तो उसमें जो सैमसंग है, सैमसंग ने उसमें क्लेम क्लेम किया है कि उसमें हंड्रेड एक्स का स्पेस zoom है, पर पर शायद आपको नहीं पता कि उसका जो hybrid zoom है वो है थ्री एक्स। और एक बार वन प्लस ने भी ऐसा ही कुछ किया। वन प्लस ने अपने smartphone में थर्टीन मेगापिक्सल का कैमरा इम्प्लीमेंट किया और उसमें जो zoom था वो था टू पॉइंट फाइव एक्स, पर अपने smartphone लॉन्च इवेंट में उन्होंने उस कैमरा को बताया एट मेगापिक्सल का और zoom बताया थ्री एक्स जितना। तो आप देख सकते हैं कि smartphone zoom बढ़ाने के लिए smartphone ब्रांड्स क्या-क्या चीज़ें करती हैं। So I hope you like this video and like and subscribe my YouTube channel, and most important, stay home, stay safe. Goodbye. Hi friend.